ऑटो एक्सपो में ज़्यादा देरी नहीं रह गई है, करीब 60 दिन रह गए हैं, 60-65 डेज रह गए हैं Auto Expo 2023 के लिए। और अच्छी चीज़ ये है कि मेजर ब्रांड्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लेकिन बुरी चीज़ ये कि कुछ ब्रांड्स अभी भी अनश्योर हैं कि भाई पार्टिसिपेट करें या ना करें। उसका मैं आपको आज रीज़न बताने वाला हूँ। अगर कौन से ब्रांड्स जो हैं वो आ रहे हैं तो वो कौन सी गाड़ियाँ लेके आएंगे, कौन से ब्रांड्स नहीं आ रहे तो वो क्यों नहीं आ रहे, और ऑटो एक्सपो के बारे में डिटेल्स दूंगा कि कौन सी डेट से कब तक हैं, कब रजिस्ट्रेशन इसकी शुरू होगी, किस प्राइस पे आप इसको पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मीडिया डेज कब होंगे, हमारे चैनल के ऊपर वीडियोस कब आएंगे। तो Auto Expo 2023 की सारी डिटेल्स अभी आज आपको मिलने वाली हैं। Now let's move on to the Auto Expo 2023 major thing, participants. अब देखो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि कौन भाई आ रहा है। अब Maruti Suzuki confirmed, Hyundai confirm, Tata, Kia, Toyota, Lexus, MG, BYD, ये लोग कंफर्म है फॉर the Auto Expo 2023। अब ये लोग क्यों कंफर्म है? क्योंकि देखो मेजर कंपनीज हैं। अगर मारुति, Hyundai, Tata की बात करें, मेजर कंपनीज हैं, ये पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो और कौन कौन करेगा। किया अब मेजर कंपनी में आ गई है, कारन्स इनका एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। अब देखते हैं कि ऑटो एक्सपो में ये क्या लॉन्च करते हैं। टोयोटा, लेक्सस और MG Motors India और साथ में BYD भी अब मेजर ब्रांड्स में आने की कोशिश कर रहे हैं। लेक्सस को मैं यहाँ काउंट नहीं करूंगा, बट उनकी तरफ से कंफर्म हो गया कि वो इस बार Auto Expo 2023 में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब सीन ऐसा है, आप सोच रहे होगे कि भाई महिंद्रा का क्या, Volkswagen, Skoda, Audi, Mercedes, BMW, Honda, Jeep, Citroen, Volvo, Nissan और साथ में Renault, Honda two wheeler, Hero MotoCorp, TVS, Bajaj, KTM, Royal Enfield, ये अभी भी डाइसी हैं और 99% चांसेस हैं कि ये लोग पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। उसका रीज़न मैं आपको आज बताने वाला हूँ। उसका मेजर रीज़न यही है कि इनके पास है नहीं दिखाने को कुछ। अब वो क्यों नहीं है वो भी बताता हूँ। देखो, पिछले साल 2022 में बेसिकली जब फरवरी में ऑटो एक्सपो होना था तो कोविड के वजह से वो कैंसिल हो गया। तो कंपनीज ने सोचा कि भाई आपको पता नहीं एक्सपो कभी होगा या नहीं होगा, कोविड ने तो दुखी कर रखा है, हम नॉर्मल लॉन्चेस करते रहते हैं। और 2022 में इन्होंने अपने अपने लॉन्चेस जो रिस्पेक्टिव थे वो किए और ऑटो एक्सपो की तैयारी ऐसा इनकी नहीं थी। और अगर एक दो कार्स इनकी हैं भी, जैसे महिंद्रा की XUV 400 को लॉन्च कर सकते हैं, फॉक्सवैगन में ये अगर अपनी एक नई कोई हैचबैक दिखाना चाहें जो पोलो को रिप्लेस कर रहे हैं वो हो सकती है, स्कोडा अगर दिखाना चाहे तो एक बड़ी गाड़ी दिखा सकती है, ऑडी के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं इंटरनेशनल मार्केट में जो इंडिया में ला सकते हैं, और ऐसी जीप की अपनी ग्रैंड चेरोकी की वो भी तो है। तो लेकिन एक एक या डेढ़ डेढ़ गाड़ी के लिए ना ये लोग ऑटो एक्सपो नहीं रखने वाले, उसके इनको बहुत ज़्यादा खर्चा पड़ता है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है और लोगों की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है। अब फॉर एग्जाम्पल हमें पता है Tata Motors पार्टिसिपेट कर रहा है, ये चार गाड़ियाँ शोकेस करें और महिंद्रा दो करे, तो ये तो फालतू में महिंद्रा सोचेगा ना कि यार इससे अच्छे तो नहीं करते, तो इस वजह से महिंद्रा कह रहा है कि भाई नहीं करते, तो इसलिए महिंद्रा इस बार ऑटो एक्सपो में नहीं होगा।
लेकिन निराश मत हो, बहुत सारे ब्रांड्स कर रहे हैं बिकॉज ये तो कंफर्म्ड ब्रांड्स हैं, लेकिन ऐसे भी बहुत ब्रांड्स हैं जो कि धीरे धीरे अपने पत्ते खोलेंगे कि भाई हम भी आ रहे हैं। और फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल ही ले लो, सपोज निसान ने एंड टाइम पे कह दिया हम आ रहे हैं, रेनो को ज़बरदस्ती आना ही पड़ेगा बिकॉज इनकी आपस में कॉम्पिटिशन चलता रहता है। तो ये कहीं ना कहीं ये चले, मज़ा आएगा इस चीज़ को देख के कि कौन सी कंपनी लास्ट मिनट पर चेंज करती है अपना डिसीजन। और रही बात टू व्हीलर्स की, तो देखो बहुत मेजर ब्रांड्स जैसे कि Honda, T V S, Bajaj, Hero, K T M, Royal Enfield जैसे ब्रांड्स नहीं आ रहे बिकॉज वही है, इस साल इन्होंने बहुत कुछ लॉन्च कर दिया भाई, अब वहाँ क्या करेंगे, तो वो थोड़ा फीका ना पड़े इसलिए इससे सच सोच रहे हैं कि हम करें ही ना। और अब अगर हम इसकी देखें कि you know cars जो हैं, अब ज़रूरी नहीं कि ये कार मैन्युफैक्चरर्स जो हैं जो मैंने आपको दिए ये अच्छी खासी स्ट्रेंथ में आ रही हैं, हर के पास दो दो तीन तीन मिनिमम प्रोडक्ट्स होंगे, कहीं तो पाँच पाँच छः छः शोकेस करने वाले हैं, तो मज़ा आएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि कौन से व्हीकल्स और आ रहे हैं। अब मेरा ये मानना है कि इस बार ईवी ब्रांड्स टू व्हीलर्स में बहुत लाएंगे, एक चीज़ सर्विस प्रोवाइडर्स बहुत आएंगे। अब ईवी में क्या होता है, सिर्फ व्हीकल नहीं होता, उसके बैटरी सॉल्यूशंस, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर, उसकी चार्जिंग सॉल्यूशंस, वो लोग भी ऑटो एक्सपो में आने वाले हैं। और इतना ही नहीं, गाड़ियों में भी अगर हम देखें तब भी आपको इनमें से एक दो ब्रांड तो और पार्टिसिपेट करेंगे ही। ऐसा नहीं है कि इस बार ऑटो एक्सपो फीका फीका लगने वाला है, बिकॉज पिछली बार भी ऐसे ही हुआ था कि कुछ ब्रांड्स नहीं आए थे, लेकिन मज़ा फिर भी आया था। मारुति था, M G, Hyundai, Kia, Skoda, Volkswagen, Skoda था, फॉक्सवैगन तो था, तो ये सारे ब्रांड्स ने तो कमाल धूम मचाई थी और मज़ा भी आया था। इस बार भी अगर हम नया ब्रांड देखें जो पिछली बार नहीं था, वो लेक्सस नहीं था, इस बार आएगा। BYD नहीं था, इस बार आएगा। और आई थिंक पिछली बार टोयोटा भी नहीं था, इस बार भी टोयोटा जो है वो आने वाला है। तो मज़ा तो आएगा फॉर श्योर। अब आप लोग सोच रहे होगे कि भाई ये सब तो ठीक है, जाना कैसे है, कब जाना है, तो ग्रेटर नोएडा में ये एक्सपो मार्ट में होगा, पहले की तरह प्रगति मैदान में नहीं, इस बार ग्रेटर नोएडा एक्सपो मार्ट में है। और उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि नोएडा की डेवलपमेंट भी हो, अच्छे खासे हाईवेज़ है, इनको यूज़ किया जाए। प्रगति मैदान बड़ा ज़रूर था, लेकिन कहीं ना कहीं वो दिल्ली के सेंटर में होने की वजह से जो ट्रैफिक जाम होता था ना एक्सपो में, वो बहुत तंग करता था। तो उस वजह से कहीं ना कहीं अब ग्रेटर नोएडा में इसे शिफ्ट किया गया, जहाँ पर बेटर फैसिलिटीज़ है, पार्किंग ज़्यादा है, न्यूली बिल्ट है, और अब सारे एक्सपोज वहीं होते हैं। अब ग्रेटर नोएडा की बात करें तो यहाँ पर डेट्स जो है वो थर्टीन से एटीन जनवरी 2023 जो है वो रखी गई है फॉर पब्लिक। अभी रजिस्ट्रेशन ओपन नहीं है, टिकट्स आप परचेज नहीं कर सकते, बट मोस्ट प्रोबेबली 15 नवंबर से इसके जो टिकट्स हैं वो ऑन सेल हो जाएंगी। पाँच दिन ऊपर नीचे आप लगा के हो सकता है अभी हो जाए, वीडियो देख रहे हो चुके हो तो इनके लिए डिस्क्रिप्शन में मैं आपके लिए ऑटो एक्सपो की जो वेबसाइट का लिंक है उसे छोड़ देता हूँ, और प्रॉपर जो वीडियोज़ है हमारे चैनल के ऊपर अपलोड होगी वो बात तो पक्की है। और ये जो सारी गाड़ियाँ हैं ना, तो ये आएंगे, टू व्हीलर्स आएंगे, एक एक गाड़ी के ऊपर प्रॉपर वीडियो आपको हमारे चैनल के ऊपर मिलने वाली है, ये बात तो पक्की है। सबसे तेज़ मिलेगी, सबसे जल्दी, जैसे कि मैंने बताया तेज़ मिलेगी, कवरेज सबसे ज़्यादा होगी और डिटेल्ड वीडियो होंगी, फटाफट वाली नहीं, अच्छे प्रॉपर अनवीलिंग्स और लॉन्चेस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और अब नवंबर दिसंबर में भी आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो इसलिए कहता रहता हूँ कि भाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रख लो। अब ये जो एक्सपो है इसकी एक्साइटमेंट फुल ज़ोरों शोरों पर है। उम्मीद है आप भी एक्साइटेड होंगे। मैं कहूँगा आना चाहते हो तो आओ ज़रूर, एंजॉय करो, स्पेशली अगर आप आसपास रहने वाले लोग हो, दिल्ली एनसीआर वाले लोग हैं, इवन पंजाब हरियाणा राजस्थान वाले लोग तो इजीली आ सकते हैं। I know south वाले इतने इजीली नहीं आ पाएंगे, बट अगर कार एंथुसियास्ट है तो आ जाओ, because काफ़ी लोग आ रहे हैं। इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता नहीं, because greater Noida में एक्चुअल में होटल्स भी बहुत ज़्यादा महंगे आपको नहीं पड़ेंगे अगर आप आके यहाँ स्टे करते हो तो। तो पहले से ही टिकट्स अपनी बुक कर लो, डेट्स ऑलरेडी आ गई हैं। मीडिया डेज ग्यारह और बारह जनवरी मोस्ट प्रॉब्ली रखे जाएंगे और उसके बाद पब्लिक डे शुरू हो जाएंगे। आपके लिए डिटेल्ड वीडियोज़ आएंगी। अगर आप नहीं भी अटेंड कर पाओगे तो don't you worry, car guide attend कर लेना, वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। So this was the Auto Expo 2023, the participants and the persons, the companies who are probably not participating. और हमारे बारे में भी आपको मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी कि ऑटो एक्सपो सब आएगा। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। यहाँ तक देख लीजिए तो लाइक कर लीजिए, कमेंट कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए।